धन प्रबंधन आपके वित्त को इस तरह से प्रबंधित और व्यवस्थित करने की प्रक्रिया है जिससे आपको अपने वित्तिय लक्षियों को प्राप्त करने में मदद मिलती है इसमें बजट बनाना, बचचत करना, निवेश करना और आपके खर्चों की निग्रानी जैसी कई तरह की गतिविधिया शामिल है प्रभावी धन प्रबंधन आपको बेहतर विप्तिय निर्नए लेने, कर्द से बचने और विप्तिय सुरक्षा हासिल करने में मदद कर सकता है निम्नलिखित लेख इसके महत्व, सिध्धान्तो और व्यभारिक सुझावो सहित धन प्रबंधन का एक व्यापक अवलोकन प्रदान करेगा धन प्रबंधन का महत्व विप्तिय स्थिर्ता और सफलता प्राप्त करने के लिए प्रभावी धन प्रबंधन महत्व पूर्ण है यहां कुछ कारण दिये गए है कि यह क्यूं महत्व पूर्ण है आपको अपने लक्षियों को प्राप्त करने में मदद करता है धन प्रबंधन का अर्थ है इसके विप्रीत होने के बजाए आपके पैसे को आपके लिए काम मिलाना अपने विता को प्रभावी धन्ग से प्रबंधित करके आप एक बजट बना सकते हैं जो आपके विप्तिय लक्षियों को प्राप्त करने में आपकी सहायता करता है चाहे वो घर पर डाउन पेमेंट के लिए बचत करना हो या अपने छात रिन का भुखतान करना हो आपको कर्च से बचने में मदद करता है धन प्रबंधन के सबसे बड़े लाभू में से एक ये है कि ये आपको कर्च से बचने में मदद करता है अपने खर्चों पर नजर रख कर और एक बजट बना कर आप ज्यादा खर्च करने से बच सकते हैं और यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि आपके पास अपने बिलो और अन्य खर्चों को पूरा करने के लिए परियाप्थ पैसा है आपको धन बनाने में मदद करता है प्रभावी धन प्रबंधन आपको समय के साथ धन बनाने में भी मदद कर सकता है अपने पैसे को गुद्धिमानी से बचा कर और निवेश करके आप अपना धन बढ़ा सकते हैं और वित्तिय स्वतंत्रता प्राप्त कर सकते हैं वित्ती अतनाव कम करता है धन प्रबंधन आपके वित्त के लिए एक स्पष्ठ योजना प्रदान करके वित्ती अतनाव को कम करने में मदद कर सकता है यह आपको मन की शांती दे सकता है और आपको अपने जीवन के अन्य महत्वपूर्ण पहलों पर ध्यान की इंद्रित करने की अनुमती देता है धन प्रबंधन के सिध्धान्त प्रभावी धन प्रबंधन में विभिन प्रकार के सिध्धान्त शामिल होते हैं जो आपको बेहतर वित्तिय निर्नए लेने में मदद कर सकते हैं यहां कुछ प्रमुक सिध्धान्त दिये गए हैं बजट बनाना बजट बनाना प्रभावी धन प्रबंधन की नीव है इसमें आपकी आय और व्याय के लिए एक योजना बनाना और उस पर टिके रहना शामिल है एक बजट आपको अत्यधिक खर्च से बचने अपने वित्तिय लक्षियों को प्राथमिक्ता देने और ये सुनिश्चित करने में मदद कर सकता है कि आपके पास अपने बिलों और अन्य खर्चों को पूरा करने के लिए परियाप्त धन है बचत बचत धन प्रबंधन का एक अन्य महत्वपूर्ण सिद्धान्त है इसमें भविश्य के खर्चों या अपात स्थितियों के लिए अपनी आय का एक हिस्सा अलग करना शामिल है नियमित रूप से बचत करके आप एक वित्तिय गद्धी बना सकते हैं और यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि आपके पास अप्रत्याशित खर्चों को कवर करने के लिए परियाप्त धन है निवेश निवेश आपके पैसे को शेयर बजार, रियल एस्टेट या अन्य निवेश वाहनों में काम करने की प्रक्रिया है निवेश आपको समय के साथ अपने धन को बढ़ाने और वित्तिय अस्वतंत्रता प्राप्त करने में मदद कर सकता है रिन प्रबंधन रिन प्रबंधन में आपके रिन को प्रभावी धंग से प्रबंधित करना शामिल है चाहे वो क्रेडिट कार्ड रिन, छात्र रिन या बंधक हो समय पर भुपतान करके और उच्च ब्याज वाले रिन से बच कर आप अपना क्रेडिट्स को सुधार सकते हैं और वित्तिय स्थिर्ता प्राप्त कर सकते हैं जोखिम प्रबंधन जोखिम प्रबंधन में आपके वित्त को अप्रत्याशित घटनाओं जैसे नौकरी छूटना, बीमारी या प्राकृतिक आपदाओं से बचाना शामिल है इसमें बीमा खरीदना, अपात कालीन कोश बनाना या अपने निवेशों में विविधता लाना शामिल हो सकता है प्रभावी धन प्रबंधन में बजट बनाना पहला कदम है अपने खर्चों पर नजर रखने और अपनी आय और व्याय के लिए एक योजना बनाकर प्रारंब करें जरूरत से ज्यादा खर्च करने से बचने के लिए जितना हो सके अपने बजट का धियान रखें, नियमित रूप से बचट करें एक विट्तिय अगद्धी बनाने और अपने विट्तिय लक्षियों को प्राप्त करने के लिए नियमित रूप से बचट करना महत्वपूर्ण है बचट के लिए हर महीने अपनी आय का एक हिस्सा अलग रखें और इसे आसान बनाने के लिए स्वचालित स्थानांतरण का उप्योग करने पर विचार करें बुद्धिमानी से निवेश करें समय के साथ धन निर्मान के लिए निवेश एक शक्तिशाली उपकरण हो सकता है अपने वित्तिय लक्षियों और जोखिम सहन शीलता के साथ संरेखित एक निवेश योजना बनाने के लिए एक वित्तिय सलाहकार के साथ काम करने पर विचार करें कर्ज का प्रबंधन करें कर्ज वित्तिय स्थिरता के लिए एक बड़ी बाधा हो सकता है समय पर भुकतान करना सुनिश्चित करें, उच्च ब्याज वाले रिंज से बचें और समेकन पर विचार करें